किस देश में क्या मज़दूरों के लिए गरिब आदमी के लिए जो रोज कमाते हैं रोज खाते हैं क्या उनकी कोई कोई चिंता नहीं है क्या उनके बारे में कोई कार योजना सरकार के पास नहीं है कोई नीती सरकार के पास नहीं है उनके लिए कोई पैकेश सरकार के पास नहीं है हर दिन टीवी चैनल पे आप देखेंगे हिंदू मुसल्मान की बहस यानि टीवी वालों को ये भी पता चल जाता है कि अंडमान निकोबार में अगर दो लोग आपस में भिड़े तो उसमें हिंदू कौन था और मुसल्मान कौन था और उसका क्या एंगिल देना है उसकी भी चर्चा सुरू हो जाती है तीन तलाग पे महीनों बहस करती है टीवी मीडिया मंदिर मस्जित पे महीनों बहस करती है सालों महस करती है लेकिन जब कोई जनता से जुड़ा हुआ मुद्दा आता है तो उस पर कोई बातचीत नहीं होती आपको मैं बताना चाहता हूँ पिछले दिनों क्या हुआ जनता की गाड़ी कमाई का पैसा जो बैंकों में जमा होता है मजदूर का पैसा किसान का पैसा करमचारी का पैसा चोटे बैपारी का पैसा वो पैसा उठाकर बैंकों ने कुछ बड़े पूजी पतियों को कर्ज दे दिया और यह करजा लाखों करोन रुपे में है इसके बारे में मैंने पार्लेमेंट में भी सवाल उठाया लगब दस लाख करोड रुपए का करजा चंद पूजी पत्यों को दिया गया है पूरे देश के अंदर और सरकार धीरे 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 करके उनका करजा माफ करती जाती है हिंदुस्तान के मजदूरों के लिए कोई पैकेज नहीं है लेकिन आपने नाम सुना होगा नीरो मोदी का मेहुल चौकसी का जिन्नोंने लगब बाईस हजार करोड रुपए बैंकों का लूटा है ब्रस्टचार किया है और आज वो विदेशों में बैठे है मेहुल चौकसी ने एंटीगुआ की नागरिक्ता ले ली विदेश में जाके बस गया नीरो मोदी के बारे में खबरें चलती है वो भगोड़ा है अब आएगा लंदन में चिपा है यहाँ है वहाँ है अरे आपे किसको मूर्ख बना रहे है इस खबर पे जड़ा ध्यान दीजिए आप लो मेहुल चौकसी का और नीरो मोदी का हजारों करोड रुपए केंद्र की भाजपा सरकार ने माफ कर दिया हजारों करोड रुपए और सिर्फ मेहुल चौकसी नीरो मोदी का नहीं ऐसे पचास ऐसे पचास विलफुल डिफाल्टर है टॉप डिफाल्टर है ऐसे पचास बड़े कर्जदार हैं जिनका आंसट हजार छेसो साथ करोड रुपए माफ कर दिया गया और पूरे देश में कहीं कोई चर्चा नहीं कहीं किसी टीवी चैनल पर बहस नहीं कहीं कोई इसको मुद्दा नहीं बनाया जा रहा है आप बताइए कि अगर ये आंसट पटने के लिए इस वक्त लगा दिया जाता तो कितना भला हो सकता था इस देश के मजदूरों का आज बिहार की सरकार नितिस कुमार जी और उनके उपमुख्यमंत्री जो भारती जंता पार्टी के हैं सुसील मोदी जी वो कहते हैं हमको बिहार के लोगों को घर बुलाने के लिए पैसा नहीं है कि हम गारी नहीं दे सकते हम बस नहीं दे सकते के लेकिन यह 169000 करोड रुपए चंद पूंजी पतियों का पचास पूंजी पतियों का माफ कर दिया गया यह 161000 करोड रुपए अगर उन मजदूरों की जो हजारों किलोमीटर पैदल यात्रा पर निकल पड़े हैं अगर उन किसानों की जो आत्म हत्या करने के लिए मजबूर होते हैं अगर वो लोग जो गरीबी के कारण दोवक्त की रोटी नहीं पा रहे हैं उनका चूला जलाने में सबको उनके घर पहुचाया जा सकता था इस पैसे लेकिन नहीं आपके लिए पैसा नहीं है आपकी सुविधा के लिए पैसा नहीं हमने दुच्छ देखें विहार के अंदर एक स्कूल के अंदर बंध हैं लोग और गुलामों की तरह उनके साथ बरताव किया जा रहा है कोई जा रहा है केड़ा दे रहा है कोई ब्रेट फेक रहा है उसमें तूटे पड़े जा रहा है सही आगरा का द्रिश्चे हम लोगों ने देखा यह बहुत ही पीड़ा दायक जो कल की घटना का जिक्र मैं कर रहा हूँ कि नासिक से मिक्सर के अंदर बैठके 14 मजदूर चल पड़े आप उनकी पीड़ा का अंदाज अलगाईए उनके लिए कोई पैसा नहीं है उनके लिए कोई पैकेज नहीं है पैकेज किसके लिए है इन बेइमानों के लिए है ये ये नीरो मोदी ये मेहुल चोकसी ये ये मेहुल भाई जो है ये नीरो मोदी जो है इसके लिए पैसे है सरकार के पास 68 हजार करोर रुपए भाजपा की केंद्र सरकार डिमाफ कर दिया 50 पूंजी पतियों का इनके लिए पैसा है सरकार के पास में दे दिया जाता है और आके नागरिकता ले लेते हैं सरकार उनको ढूंडने का पकड़ने का बहाना करती है और बाद में उन्हीं का करजा माफ कर देती है और इस पे आपने किसी टीवी चैनल पे बहस देखा कहीं आपने दो लोगों को मुर्गा लडाओ योजना के तहट आपस में लड़ते हुए देखा कोई चर्चा कोई पहस आपने देखी किसी ने सवाल पूछा इस केंदर की सरकार से भाजपा की सरकार से कि भाई ये बताओ कि 68000 करोड रुपे तुमने गरीबों के लिए क्यों नहीं लगा है आज क्या कर रहे हैं देश में चर्चा किस बा आने वाला मुसल्मान है उसके खिलाफ नफरत पहलाओ कि पालगर के मुद्दे को हिंदु मुसल्मान में तबदील करो कहीं जमात के लोग नहीं भी पहुँचे हैं तो ये बताओ कि ये जमाती हैं आपने देखा होगा पिछले दिए कुसी नगर में फरीदाबाद में अरुनाचल प्रोदेस में टीवी मीडिया ने चला दिया इतने पॉजिटिव जमाती पकड़े गए बाद में पता चला वहां की पुलिस ने खंडन किया भाई यहां ऐसा कोई आया ही नहीं इतनी नफरत इतनी घ्रा समाज को बाटने की इतनी कोशिस हंदुस्तान में चल नहीं है भाजपा का विधायक खुलेयाम एक सब्जी वाले को गाली देता है इसलिए कि वो मुसल्मान है और कहता है कि बस इधर दिखाई मत पढ़ना चरकारी या कहा का विधायक भारतियंता पार्टी का बुंदेल खंड के इलाके का यह आप कर रहे हैं और पूरे देश को हिंदु मुसल्मान में बाटके नफरत में लड़ा के आपस में एक दूसरे के बीच दूरियां पैदा करके आप कर क्या रहे हैं आग चंद पूजी पतियों का करजा माफ कर रहे हैं कि कोरोना संकट से निपटने के लिए यह 68000 करोन आपने नहीं लगाए आपको चिंता है मेहुल चौकसी की आपको चिंता है नीरो मोधी की आपको चिंता है उन 50 पूजी पतियों की जिनोंने बैंकों को लूटा है गरीब आदमी के आम आद अरे भई महीनों से फसे हैं लोग कोई आया था एमस में इलाज कराने कोई यहां पर पढ़ाई कर रहा है कोई अपनी बेटी के घर आया था कोई अपने भाई के घर आया था लोग फसे हुए हैं अपने घर जाना चाहते हैं परिशान हैं परिवार से मिलना चाहते हैं उनके ल और उनसे उमीद मत कीजिए कि वो कोई चर्चा करेंगे अपने अपने अस्तर पे सोसल मीडिया पर वीडियो बनाकर ये मामला आप लोग प्रचारित कीजिए वाटसेप पे फेस्बुक पे ट्वीटर पे और इसको गाहों गाहों तक पहुचाईए कि अनसट हजार करोर गया है और गरीबों को मरने के लिए छोड़ दिया गया है गरीबों को भूंक से पीडर जहलने के लिए छोड़ दिया गया है गरीबों को हजारों किलोमीटर पैदल चलने के लिए लावारिश छोड़ दिया गया है इस मुद्दे को पहुचाईए लोगों तक सवाल पूछना होगा अपने अपने अस्तर पे अपनी ताकत पे आपके फेस्बुक पे सो लोग जुड़े हैं आपके वाटसेप पे दो सो लोग जुड़े हैं उन तक पहुचा ये बार क्या क्यों ये 68,000 करोर रुपए आपका पैसा किसी और का पैसा नहीं आपने जो जमा किया थ इनकलाब जिन्दाबाद जैए हिन